महिला सुरक्षा को लेकर डीजीपी ओपिस सिंग ने निर्देश जारी कर दिया है जी हाँ सभी जिलों के SP को रात में महिलाओं की सुरक्षा के निर्देश जो हैं डीजीपी के तरफ से जारी किये गए है PRV के संचालन में कोई गड़बड़ी ना हो रात दस से सुबह 6 बजे तक लापरवाही ना हो रात में महिलाओं को पूरी सुरक्षा दी जाए 112 PRV वैन पर महिला सिपाही जो हैं वो तैनात रहेंगी तो यूपी में जिस तरीके से उन्नाओ रेपकांड को हमने देखा उसके बाद लगतार एक के बाद एक चाहे वो बुलंच शहर हो लखनओ हो और एया हो सभी तरफ से जब इस तरह की खबरे आने लगी और अब जाके न सिर्फ मुखी मंत्री योगी आदतनात जागे हैं अब महिलाओं की सुरक्षा को लेकर पुलिस जो है वो मुस्तायद होती नजर आ रही है 112 PRV वैन पर महिला सिपाही जो है वो तैनात रहेंगी महिला सुरक्षा को लेकर DGP O.P. Singh ने निर्देश जारी किये हैं सभी जिलो के SP को रात में महिलाओं की सुरक्षा के निर्देश जारी कर दिये है DGP ने ये निर्देश जारी किये हैं कि PRV के संचाले में कोई गड़बड़ी नहो रात 10 बज़े से सुबह 6 बज़े तक लापरवाही नहो रात में महिलाओं को पूरी सुरक्षा दी जाए 112 PRV वैन पर महिला सिपाही तैनात रहेंगी